दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने शेयर की थी आपके साथ मंचूरियन की रेसिपी, आज शेयर कर रही हूँ फ्राइड राइस की रेसिपी। दोस्तों, अगर आपके पास दिन के चावल बच गए हैं, आप कैसे रीयूज़ कर सकते हो उसको और अपनी फैमिली को रेस्टोरेंट स्टाइल कुछ अच्छा सर्व कर सकते हो। मंचूरियन के साथ फ्राइड राइस बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने फ्राइड राइस बनाया था, उसी की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है। मैं अगर चाइनीज़ कुछ बनाती हूँ तो लोहे की कढ़ाई में बनाती हूँ, बहुत ही अच्छा बनता है। और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लिया है। दोस्तों, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और यहाँ पे फ्राइड राइस के लिए मैंने लिया कुछ सब्जी। यहाँ पे मैंने लिया है कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च एंड गाजर, सभी को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। जब हमारा ऑयल हल्का सा हीट हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज को 20 से 30 सेकंड ही हमें फ्राई करना है और उसके बाद बाकी की सब्जियां शिमला मिर्च और गाजर डाल देनी है। फिर तेज आंच पे हमें सब्जियों को हल्का सा क्रंची फ्राई करना है। जी हाँ, इसे पकाना नहीं है, बस हल्का सा क्रंची फ्राई करना है। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दीजिए। क्रंची फ्राई करने में आपको दो से तीन मिनट लगने वाले हैं। जो हमारा फ्लेम होगा गैस का वो थोड़ा सा आप हाई रखिएगा, ठीक है, लेकिन इसे छोड़ के मत चले जाइएगा। उसके बाद जो हमारे पास चावल दिन के बच गए हैं मैं इसमें ऐड करूँगी। चावल अगर दिन के रखे हैं तो वो आपस में चिपके रहते हैं, तो उसे अच्छे से खोल दीजिए ताकि जो एक एक चावल है वो अलग हो जाए और बड़ी ही आसानी से ये हो जाता है। मैं दिन के बचे हुए चावल यूज कर रही हूँ, अगर आप चाहो तो ताज़े चावल यूज कर सकते हो। मेरे पास बचे थे तो मैं इसका ही रीयूज कर रही हूँ। दोस्तों, मेरे पास एक मीडियम कटोरा चावल था तो मैं इसमें एक चम्मच सोया सॉस ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच मैं लगभग विनेगर भी ऐड कर रही हूँ। आप इसकी मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने स्वाद अनुसार। इसे एक बार अच्छे से चला देंगे और उसके बाद एक चौथाई चम्मच मैं इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। दोस्तों, मैंने इसे बिल्कुल भी तीखा नहीं बनाया क्योंकि घर में है बच्चे। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसमें आप हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं, या फिर आप जो काली मिर्च आती है ना उसे थोड़ा सा कूट कर आप इसमें ऐड कर सकते हो, जिससे जो फ्लेवर है बिल्कुल चाइनीज़, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला आता है। और थोड़ी सी चिली सॉस भी ऐड कर दीजिए। दोस्तों, बस क्या करना है आपको, दो से तीन मिनट तेज आंच में इसे भून लीजिए। दोस्तों, हमारे फ्राइड राइस तैयार है। केवल मुझे सात से आठ मिनट शायद लगे थे और उसमें ही हमारा फ्राइड राइस बन के तैयार हो गया, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। दोस्तों, बचे हुए चावल का रीयूज भी हो गया और घर वालों को रेस्टोरेंट स्टाइल का कुछ चटपटा खाने को मिल गया। तो ज़रूर इसे ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। दोस्तों, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करिएगा और फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो, घंटी के साथ आता है ऑल का बटन, उसे भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। फिलहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।